हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HitFilm Express के बारे में। दोस्तों, मेरे ख्याल से HitFilm Express दुनिया का बेस्ट फ्री एडिटिंग सॉफ्टवेयर है। मैं इसको पर्सनली यूज़ करता हूं और इसमें तमाम वो सारे फीचर्स हैं जो किसी पेड प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर में होता है। दोस्तों, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें। इस वीडियो के ख़त्म होते होते मेरी गारंटी है कि आप HitFilm Express के बेसिक्स को अच्छी तरीके से समझ लेंगे और आप आसानी से HitFilm Express में बेसिक वीडियो एडिटिंग करना शुरू कर देंगे। दोस्तों, HitFilm Express बिल्कुल फ्री है। इसका पेड वर्जन आता है जिसे HitFilm Pro के नाम से जाना जाता है, बट आप जो चीज़ें HitFilm Pro में कर सकते हैं वो सारी चीज़ें आप HitFilm Express में भी कर सकते हैं। अभी आप अपने स्क्रीन पे जो इफेक्ट्स देख रहे हैं वो सारे मैंने HitFilm Express use करके एक से दो मिनट के अंदर बनाया है। ऐसे इफेक्ट्स आप भी बड़े आसानी से बना सकते हैं। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए सीधा चलते हैं वीडियो में।
दोस्तों स्टेप वन में सबसे पहले हम HitFilm Express download करना सीखेंगे। आप किसी भी ब्राउज़र में गूगल ओपन कर लें। गूगल ओपन करने के बाद आपको टाइप करना है download HitFilm Express. Type करते ही गूगल आपको F x home dot com के यू आर एल को शो करने लगेगा। आप इस पर क्लिक कर दें। इसके बाद हम पहुंच जाते हैं एफ एक्स होम के वेब पेज पे। यहाँ पे आप download for free button पे क्लिक करेंगे। दोस्तों अगले स्क्रीन पे HitFilm Express आपसे डोनेशन की रिक्वेस्ट करेगा। आप चाहें तो डोनेट कर सकते हैं, अदरवाइज आप इसको लेफ्ट में स्लाइड करके ज़ीरो यू एस डॉलर पे कर दें और डाउनलोड बटन पे क्लिक कर दें। दोस्तों यहाँ पे आप एक डिस्प्ले नेम सेलेक्ट करेंगे जो कि आपका यूज़र नेम होगा और बाकी सारी इन्फॉर्मेशन फिल करेंगे। यहाँ पे आपको मेक श्योर करना है कि जो भी ईमेल एड्रेस आप दे रहे हैं वो करेक्ट ईमेल एड्रेस हो, क्योंकि HitFilm Express download करने का लिंक आपको इसी ईमेल एड्रेस पे भेजा जाएगा। ये सारी इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद आप send me the express download पे क्लिक कर देंगे और अगर आपका नाम पहले से यूज़ में होगा तो HitFilm Express यहाँ पे आपको एक मैसेज देगा, the name you specified is already in use. मैं अपने नाम को थोड़ा सा बदल लूँगा और मैं दोबारा से बटन क्लिक कर दूँगा। उसके बाद आपको इस तरह से एक मैसेज आएगा ईमेल सेंट का। आप देख सकते हैं दोस्तों, HitFilm से कुछ इस तरह की मेल आती है जिसका सब्जेक्ट होता है download your copy of HitFilm Express. और यहाँ पर आप ईमेल में नीचे स्क्रॉल करेंगे तो एक लिंक मिलेगा जिसमें लिखा होगा गेट योर एक्सप्रेस इंस्टॉलर। आप इस पर क्लिक करके अपनी HitFilm Express की फाइल्स को डाउनलोड कर सकते हैं और इंस्टॉल कर सकते हैं। क्योंकि मैंने अपने कंप्यूटर में पहले से ही HitFilm Express install कर रखा है, इसलिए इस सेक्शन को हम स्किप करेंगे और हम सीधा चलते हैं और HitFilm Express को लॉन्च करते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो मैंने HitFilm Express को लॉन्च कर दिया है और ये एप्लीकेशन लॉन्च होते के साथ ही आपको यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में दो बटन दिखते हैं, न्यू और ओपन। न्यू बटन क्लिक करके आप कोई नए प्रोजेक्ट की शुरुआत कर सकते हैं और ओपन बटन क्लिक करके आप कोई एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट को ओपन कर सकते हैं। इसके साथ ही आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको आपके सारे पुराने प्रोजेक्ट्स नज़र आएंगे जिस पे मैंने काम किया हुआ है पहले से। और यहाँ पे नीचे साइड में आपको एड ऑन पैक बाई करने का ऑप्शन आएगा। अगर आपने HitFilm Pro का वर्जन लिया है तो ये सारी चीज़ें आपको बाय डिफ़ॉल्ट मिलती है, क्योंकि हम HitFilm Express की बात कर रहे हैं जो कि एक फ्री वर्जन है, तो यहाँ पर आप सेपरेटली कोई भी एड ऑन पैक बाई कर सकते हैं। राइट हैंड साइड में दोस्तों आपको बहुत सारे ट्यूटोरियल मिलेंगे, आप चाहें तो इनको देख सकते हैं, ये बहुत ही हेल्पफुल होते हैं। फ़िलहाल मैं एक नए प्रोजेक्ट की शुरुआत कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ न्यू बटन पे क्लिक कर दूँगा।
तो जैसे ही आप न्यू प्रोजेक्ट स्टार्ट करते हैं, आपके सामने सबसे पहले ये विंडो प्रेजेंट किया जाता है और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे दो टैब हैं, एक एडिटर टैब है और एक रेंडरिंग टैब है। नॉर्मली मैं रेंडरिंग टैब से छेड़छाड़ नहीं करता और एडिटर टैब में आप यहाँ पे ड्रॉप डाउन में क्लिक करके सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप किस क्वालिटी का वीडियो बना रहे हैं। अगर आप 4K video बना रहे हैं तो नीचे आपको 4K ultra high definitions के ऑप्शंस मिलेंगे। अगर आप हाई डेफिनेशन वीडियो बना रहे हैं तो यहाँ पे आपको सारे 1080p के फुल HD के ऑप्शंस मिलेंगे। क्योंकि मैं यूट्यूब के लिए वीडियो बना रहा हूँ इसलिए मैं 1080p full HD 25 frames select करूँगा। और जैसे ही आप ये सेलेक्ट करेंगे, आप देखिए ये नीचे की सारी विड्थ और हाइट पॉपुलेट हो जाती है अपने आप, फ्रेम रेट भी अपने आप ही पॉपुलेट हो जाता है। एस्पेक्ट रेशियो दोस्तों हम एज it is छोड़ देते हैं स्क्वायर पिक्सल्स पे। और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है ड्यूरेशन का। इसका मतलब यह है कि वीडियो का ड्यूरेशन कितना होगा। बाय डिफ़ॉल्ट ये पाँच मिनट का होता है, आप इसको अपने अनुसार चेंज कर सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल आपको ये चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। आप कभी भी अपने प्रोजेक्ट के दौरान इसको घटा या बढ़ा सकते हैं। लास्ट ऑप्शन जो आपको यहाँ पे मिलता है वो ऑडियो का होता है। सैंपल रेट आपको मेक श्योर करना है कि 48,000 हर्ट्ज से कम ना हो, क्योंकि सैंपल रेट अगर 48,000 हर्ट्ज से कम लेते हैं हम तो हमारी ऑडियो ऑडियो की क्वालिटी थोड़ी सी इम्पैक्ट हो जाती है। ये सारे ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद हम ओके पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद दोस्तों अगला जो आपके पास विंडो आता है वो आपसे पूछता है कि do you want to create high performance proxies, create high quality proxies और do not create proxies. इनसे कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ता। मैं normally create high performance proxy select करता हूँ ताकि HitFilm Express जब मैं यूज़ कर रहा हूँ तो उसकी परफॉर्मेंस फास्ट रहे। क्लिक करने के बाद दोस्तों HitFilm Express लॉन्च हो जाता है और उसका इंटरफेस कुछ इस तरह का दिखता है। अगर आप पहले से वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे होंगे तो ये इंटरफेस काफ़ी जाना पहचाना होगा आपके लिए, लेकिन अगर आप नए हैं तो कोई बात नहीं, मैं आपको एक एक चीज़ शुरू से बताने वाला हूँ। तो दोस्तों हम सबसे पहले ये देख सकते हैं कि ऊपर एक मेन्यू बार है जिसमें बहुत सारी आइटम्स हैं। हम इनके बारे में एक एक करके जानेंगे। फ़िलहाल हम बेसिक समझ लेते हैं। राइट हैंड साइड में आपको जो ये विंडो दिख रही है ये Preview Window होता है और जो भी एडिटिंग आप करते हैं उसको यहाँ पे देखते हैं कि आपकी एडिटिंग कैसी हुई है। तो यहाँ पे आपको एक छोटा सा प्ले बटन मिलता है जिसको प्ले करके आप यहाँ पे अपने प्रीव्यू को देख सकते हैं। साथ ही में आपको यहाँ पे दो और बटन मिलते हैं। ये बटन आपको फ्रेम बाय फ्रेम अपने प्रीव्यू को देखने में हेल्प करते हैं।
नीचे के साइड में ये जो टाइमलाइन है दोस्तों, इसको टाइमलाइन ही कहते हैं और यहीं पे हम अपने सारे एडिटिंग वर्क को करते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में दोस्तों आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं, मीडिया के, इफेक्ट्स के, कंट्रोल के, हिस्ट्री के, और ये छोटा सा बटन है जिसको आप अगर और प्रेस करें तो यहाँ पे हिस्ट्री और टेक्स्ट भी आपको दिखता है। यहाँ पे ऊपर में जो आप खाली सा बॉक्स देख रहे हैं दोस्तों, ये एक विंडो है जहाँ पे आप अपनी रॉ फुटेज को देख सकते हैं। हम इसके बारे में और भी बात करेंगे। तो दोस्तों HitFilm Express को समझने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि हम इसमें कोई प्रोजेक्ट बनाएं और देखें कि कैसे वो प्रोजेक्ट काम करता है। तो सबसे पहले एक प्रोजेक्ट बनाने के लिए आपको जो ज़रूरत पड़ती है वो है एक मीडिया फाइल की।
मीडिया फाइल इंपोर्ट करने के लिए हमें यहाँ पर इंपोर्ट बटन पे क्लिक करना होता है और यहाँ से आप अपने पसंद का कोई भी मीडिया फाइल सेलेक्ट कर सकते हैं और इसको इंपोर्ट कर सकते हैं। फ़िलहाल ये तीन चार क्लिप्स हैं जो कि मैंने इंटरनेट से download किया है। इनमें से ये एक क्लिप मैं इंपोर्ट करता हूँ और जैसे ही आप इसको इंपोर्ट करेंगे, ऊपर ट्रिमर विंडो में आपको ये क्लिप दिखने लगेगी। यहाँ पे लेफ़्ट हैंड साइड में दोस्तों आपको इस वीडियो के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाती है। ये आपके वीडियो का फाइल का नाम है, ये डॉट एम पी फोर फाइल है और ये इसकी रेजोल्यूशन है nineteen twenty into one zero eight zero pixels. और यहाँ पे आपको वीडियो की ड्यूरेशन मिल रही है जो कि 19 सेकेंड्स और 5 मिली सेकेंड्स की वीडियो है, 25 फ्रेम पर सेकेंड की है और इसमें स्टीरियो साउंड भी है जो कि 48,000 हर्ट्ज़ पे रिकॉर्ड किया गया है। तो इस सेक्शन में आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन मिलती है आपके क्लिप के बारे में। यहाँ पे ट्रिमर विंडो में अगर आप चाहें तो आप अपनी क्लिप को प्ले करके देख सकते हैं और ये हमारी क्लिप है। अब दोस्तों इस क्लिप में एडिटिंग करने के लिए आपको इस क्लिप को इस टाइमलाइन पे लाना पड़ता है। टाइमलाइन में लाने से पहले अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे आपको दो ट्रैक दिख रहे हैं, वीडियो और ऑडियो का, और ये मास्टर ट्रैक है। हम जो भी मीडिया इंपोर्ट करके इस टाइमलाइन में डालेंगे, अगर उसमें वीडियो होगा तो वो वीडियो ट्रैक पे आएगा, अगर उसमें ऑडियो होगा तो वो ऑडियो ट्रैक पे आएगा और दोनों का फाइनल आउटपुट मास्टर ट्रैक पे आएगा। तो दोस्तों टाइमलाइन में वीडियो लाने के लिए हम सिंपल इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कि जैसे मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप किया, हमारा Preview Window में यहाँ पर हमारे वीडियो क्लिप दिखने लगी। इसको अगर हम चाहें तो इस सेक्शन में नीचे की तरफ हमें जूम का बटन मिलता है, क्योंकि एडिटिंग करते वक्त आपको चाहिए होता है कि आपकी टाइमलाइन बड़ी दिखे ताकि आप आसानी से एडिटिंग कर पाएँ। जैसे जैसे मैं जूम कर रहा हूँ, आप देखिए मेरी टाइमलाइन में ये वीडियो जूम हो गया है।
ये कर्सर जो आप देख रहे हैं दोस्तों, इसको Playhead कहते हैं और ये Playhead जिस फ्रेम पे होगा वो फ्रेम आपको इस Preview Window में दिखता है। ये Playhead बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ये डिसाइड करने में कि आप वीडियो के किस सीन में कट लगाने वाले हैं या किस सीन में एडिटिंग करने वाले हैं। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे टाइम देख सकते हैं। यहाँ पे टाइम में आप देखिए कि अभी मेरा Playhead 2 सेकंड पे है और इसलिए यहाँ पे 2 सेकंड लिखा आ रहा है। अगर मैं इसको चेंज करके 4 सेकंड कर दूँ और एंटर कर दूँ तो मेरा Playhead देखिए 4 सेकंड पे आ गया। तो यहाँ से अगर आप Playhead को भी स्लाइड करेंगे तो आपका टाइम अपने आप ही स्लाइड होता जाएगा। नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल करने का ऑप्शन दिया हुआ है, जिसको स्क्रॉल करके आप अपनी टाइमलाइन में कहीं पे भी मूव कर सकते हैं। इसके बाद जो सेकेंड इम्पॉर्टेंट टूल आपको मिलता है वो है Selection Tool. अगर आप Selection Tool को सेलेक्ट करते हैं और आप अपनी वीडियो को इस Selection Tool के थ्रू कहीं भी इधर से उधर मूव कर सकते हैं। तो जैसा कि आपने देखा कि मेरे वीडियो में यहाँ पे थोड़ा सा गैप था, तो मैंने Selection Tool को हाईलाइट करके अपने वीडियो को थोड़ा लेफ्ट की तरफ शिफ्ट कर दिया। अगर आप ये नहीं करना चाहते हैं तो दूसरा तरीका ये है कि आप अपने माउस से राइट क्लिक करें इस खाली जगह पे और रिपल डिलीट का ऑप्शन आता है, रिपल डिलीट गैप, और ये सारे गैप को डिलीट कर देता है। यहाँ पर Preview Window में दोस्तों आप इस प्ले बटन को क्लिक करके आप अपनी वीडियो का प्रीव्यू यहाँ पे देख सकते हैं। साथ ही में आपको एक और बटन मिला है जो कि आपको फ्रेम बाय फ्रेम आगे बढ़ने की फैसिलिटी देता है और फ्रेम बाय फ्रेम पीछे जाने की फैसिलिटी देता है। इसके बाद दोस्तों अगला टूल जो आपको मिलता है वो है ड्रैग टूल। अगर आप ड्रैग टूल को हाईलाइट करेंगे तो आपके पास ऐसे एक पंजे का कर्सर बना आ जाता है और इससे आप अपने टाइमलाइन को स्लाइड कर सकते हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि इससे आप अपनी वीडियो को स्लाइड नहीं कर रहे हैं, आप सिर्फ अपने टाइमलाइन को स्लाइड कर रहे हैं। मैं थोड़ा सा जूम कम कर देता हूँ ताकि आपको पता चले। अभी मैंने ड्रैग टूल को सेलेक्ट किया हुआ है और मैं अपनी वीडियो को अगर खिसकाना चाहूँ तो मैं इसको नहीं खिसका पा रहा हूँ। ये अपने वीडियो को शिफ्ट करने के लिए आपको Selection Tool पे ही जाना होगा और उसके बाद आप अपने वीडियो को शिफ्ट कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों तीसरा जो इम्पोर्टेंट टूल है वो है स्लाइस टूल। ये स्लाइस टूल को यूज़ करके आप अपने वीडियो में कट लगा सकते हैं। जहाँ पे भी आपको कट करना हो आप स्लाइस टूल से उसको कट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं अपने Playhead को यहाँ पे लाता हूँ। मैं आ गया हूँ अप्रॉक्सीमेटली 4 सेकंड में और ये 4 सेकंड में मैं अपने वीडियो में कट लगाना चाहता हूँ, तो ये मैंने कट लगा दिया। और अब देखिए जब आप कट लगाएंगे तो आपका ऑडियो पोर्शन भी कट होगा क्योंकि ये ऑडियो और वीडियो एक ही फाइल में है। और मैं इसको थोड़ा सा आगे स्लाइड करता हूँ और यहाँ पे मैं दूसरा कट लगा देता हूँ।
तो इस तरीके से आप देख सकते हैं मैंने अपने एक वीडियो में दो कट लगा के तीन हिस्सों में डिवाइड कर दिया है। अब मैं अपने Selection Tool पे आऊँगा और ये बीच वाले हिस्से को हाईलाइट करूँगा और मैं अपने कीबोर्ड पे डिलीट का बटन दबा दूँगा। आप देख सकते हैं बीच से मैंने अपने कट वाले पोर्शन को डिलीट कर दिया है। अब ये गैप हटाने के लिए मैं राइट क्लिक करूँगा और रिपल डिलीट गैप कर दूँगा और अब ये मेरा वीडियो ज्वाइन हो गया है। अब मैं यहाँ से प्ले कर सकता हूँ और देखिए ऑल ऑफ अ सडन यहाँ पर, क्योंकि मैंने बीच का पोर्शन हटा दिया है, तो आप यहाँ Preview Window में देखेंगे ऑल ऑफ अ सडन मेरा सीन चेंज हो जा रहा है। अगर आप चाहें तो इनके बीच में कुछ इफेक्ट भी डाल सकते हैं। इफेक्ट डालने के लिए आप इस तरफ इफेक्ट्स में जाएंगे और अपने पसंद का कोई भी फेवरेट इफेक्ट ढूंढ सकते हैं। मैं फ़िलहाल ट्रांजिशन वीडियो में जाता हूँ और मैं डिज़ोल्व में जाता हूँ और मैं एक क्रॉस डिज़ोल्व इफेक्ट को यहाँ पे डाल देता हूँ। तो अब दोस्तों, अब जब मैं ये वीडियो प्ले करूँगा तो आप देखिए all of a sudden change ना हो करके ये क्रॉस डिज़ोल्व हुआ। आप एक बार फिर से देख लें, मेरा video all of a sudden नहीं चेंज होगा, ये क्रॉस डिसॉल्व हुआ। तो इस तरीके से आप बीच में इफेक्ट डाल सकते हैं। अगर आपको अपनी एडिटिंग में कोई भी गड़बड़ी लगे या आपको अपना एडिटिंग पसंद नहीं आए तो आप विंडोज़ मशीन में कंट्रोल ज़ी दबा के आप अपने एडिटिंग को रिवर्ट कर सकते हैं। मैंने देखिए दो बार कंट्रोल ज़ी दबाया, तीन बार कंट्रोल ज़ी, चार बार और पाँच बार, और मेरे सारे कट्स वगैरह जो मैंने लगाए थे वो रिवर्ट हो गए हैं। मेरा क्लीन वीडियो एक बार फिर से मेरे सामने है। दोस्तों, इसके बाद जो आपको यहाँ पे टूल्स मिलते हैं वो थोड़े एडवांस टूल्स हैं, हम इनके बारे में अगले सेक्शन में बात कर सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल एक और इम्पॉर्टेंट टूल है जिसके बारे में मैं बताना चाहता हूँ और वो है rate stretch tool. Rate stretch tool को हाईलाइट करके आप अपने वीडियो को लंबा कर सकते हैं या छोटा कर सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो को जो छोटा मैंने किया है, ये वीडियो कट नहीं हुआ है या वीडियो के लास्ट के पोर्शन को मैंने डिलीट नहीं किया है, मैंने उसी वीडियो को कॉम्प्रेस कर दिया है ताकि वो कम समय में पूरा फ्रेम प्ले हो जाए। और इस तरह से करके हम अपने वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर सकते हैं। अभी देखिए मैं प्ले कर रहा हूँ और मेरा वीडियो फास्ट फॉरवर्ड प्ले हो रहा है। सिमिलरली मैं रेट स्ट्रेच टूल को यूज़ करके अपने वीडियो क्लिप्स को लॉन्ग कर सकता हूँ, स्ट्रेच कर सकता हूँ, और जितना स्ट्रेच करेंगे आप उतना कंटेंट उतने समय में प्ले होगा, यानी आप स्लो मोशन इफेक्ट डाल रहे हैं। अगर अब मैं प्ले करूं तो मेरा वीडियो देखिए काफ़ी स्लो मोशन में चलेगा। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टूल है जो मैं फ्रीक्वेंटली यूज़ करता हूँ और वीडियो एडिटर्स भी फ्रीक्वेंटली यूज़ करते हैं। अब मैं वापस से कंट्रोल जी कर दूंगा और मेरा वीडियो वापस से ओरिजिनल शेप एंड साइज़ में रिवर्ट हो गया। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे अगर चाहें तो राइट क्लिक करके ट्रैक और भी ट्रैक्स इंसर्ट कर सकते। तो अभी आप देखिए दोस्तों, मेरा ओरिजिनल वीडियो ट्रैक टू पे था और मैंने एक ब्लैंक ट्रैक इंसर्ट कर लिया है वीडियो थ्री के नाम से। और जैसे ही आप वीडियो थ्री इंसर्ट करेंगे और यहाँ पे कोई फाइल ला के आप ड्रॉप करेंगे, ड्रैग एंड ड्रॉप, तो अगर उसमें ऑडियो होगा तो ऑडियो ट्रैक थ्री भी अपने आप ही पॉपुलेट हो जाएगा। अभी हमारे पास सिर्फ इस वीडियो में ऑडियो है और वो ऑडियो टू ट्रैक पे है, इसलिए हमें ऑडियो थ्री ट्रैक नहीं दिख रहा है। तो चलिए एक और फाइल हम इंपोर्ट करते हैं। वापस से हम इंपोर्ट में गए और इस बार हम इंपोर्ट करना चाहते हैं ये फाइल। दोस्तों यहाँ पे अगर आप ध्यान देंगे तो आप देख सकते हैं कि इस फाइल में सिर्फ वीडियो है और ऑडियो नहीं है। तो अगर मैं इसको यहाँ पे ट्रैक थ्री में रखूँगा तो आप देखिए ये मेरी वीडियो आ गई ट्रैक थ्री में, लेकिन ऑडियो जो है वो नहीं आई क्योंकि इस वीडियो क्लिप में ऑडियो नहीं है। यहाँ पे एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जो हमें समझना चाहिए, HitFilm Express या कोई भी वीडियो एडिटर लेयर्स में काम करता है। अब क्योंकि मैंने ये वीडियो थ्री को वीडियो टू के ऊपर डाल दिया है तो आप देख सकते हैं मेरे Preview Window में वीडियो टू नहीं दिख रहा है, सिर्फ वीडियो थ्री दिख रहा है। और अगर मैं प्ले करूँगा तो मुझे सिर्फ वीडियो थ्री के ही प्रीव्यू नज़र आएंगी। मैं इसको यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और राइट क्लिक करके मैं ट्रैक भी डिलीट कर देता हूँ। ये एक एक्स्ट्रा ट्रैक है, पता नहीं कहाँ से आ गया, इसको भी मैं डिलीट कर देता हूँ। तो अब मेरा टाइमलाइन बिल्कुल क्लीन है, मेरे पास एक ऑडियो ट्रैक है और एक वीडियो ट्रैक है। दोस्तों अब हम ट्रिमर विंडो की तरफ चलते हैं। ट्रिमर विंडो में हमें एक और फैसिलिटी मिलती है और वो फैसिलिटी है वीडियो के लेंथ को ट्रिम करके टाइमलाइन में डालने की। फॉर एग्जांपल ये वीडियो जो मैं लेके आया इसको मैं प्ले करके देखता हूँ और मैंने डिसाइड किया कि मैं ये पूरा वीडियो अपने टाइमलाइन में नहीं लाऊंगा, बल्कि मैं अपना स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ रखना चाहता हूँ। तो आप अपने कर्सर को स्टार्टिंग पॉइंट पे ले आएँ और ये बटन क्लिक कर सकते हैं, या फिर कीबोर्ड से आई बटन दबा के आप यहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट या इनपुट पॉइंट सेलेक्ट कर सकते हैं। सिमिलरली मैंने इसको प्ले कर दिया और let's assume कि मैं अपना आउटपुट पॉइंट यहाँ पे रखना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे इसको स्टॉप करूँगा और कीबोर्ड से ओ बटन दबा दूंगा या फिर ये बटन दबा के मैं आउटपुट पॉइंट सेलेक्ट कर लूँगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बाकी का एरिया जो है उसको ग्रे आउट कर दिया है और ये ट्रिमर विंडो हमें बता रहा है कि हम इस वीडियो में से सिर्फ इतना पोर्शन ही अपने टाइमलाइन पे ले जा रहे हैं। और टाइमलाइन में ले जाने के लिए मैं सिंपली इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा और यहाँ पे रख दूंगा।
अब आप देखें, क्योंकि इस वीडियो में हमारे पास ऑडियो नहीं है इसलिए ऑडियो ट्रैक खाली रहेगा। अब मैं इसको यहाँ पे अपना प्ले हेड लेके आऊँगा और प्ले करके देख लूँगा और ये देखिए एकदम से ये दूसरा वीडियो हमारे उसमें आ जाता है। दोस्तों अब हम कोई ऑडियो फाइल इंपोर्ट करके देखते हैं। तो मेरे पास मैंने यूट्यूब से कुछ फ्री ऑडियो download करके रखा हुआ है। मैं इनमें से कोई एक इंपोर्ट करके देखता हूँ और मैं इंपोर्ट करना चाहता हूँ इसमें से ये वाला ऑडियो, और ये देखिए ये ऑडियो आ गया है और मैं इसको सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा और ये अपने आप ही मेरे लिए एक ऑडियो ट्रैक बना देगा। या फिर मैं इसमें राइट क्लिक करके इंसर्ट ट्रैक करूंगा। आप देखिए एक ऑडियो ट्रैक मेरे पास आ गया है और इस ऑडियो ट्रैक में मैं ये ऑडियो डाल सकता हूँ। ये वेवलेंथ जो आप देख रहे हैं ये आपको बता रहा है कि आपके ऑडियो में आवाज़ है। तो देखिए जैसे मैं प्ले करता हूँ आपको इधर राइट हैंड साइड में वॉइस मीटर दिखता है और ये वॉइस मीटर आपको बताता है और ये वॉइस मीटर आपको बता रहा है कि आपका ऑडियो बहुत ही लाउड प्ले हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे रेड बार्स और येलो बार्स बन रहे हैं। दोस्तों हम एक और भी चीज़ देख रहे हैं कि हमारी ऑडियो की लेंथ जो है हमारी वीडियो की लेंथ से काफ़ी ज़्यादा है, तो हम अपने ऑडियो के लेंथ को थोड़ा कट करना चाहते हैं। Playhead को उस जगह पे लाऊंगा जहाँ पे मैं अपनी ऑडियो को कट करना चाहता हूँ। मैं स्लाइस टूल को सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे मैं अपने ऑडियो को कट कर दूँगा। फिर मैं Selection Tool को सेलेक्ट करके ये बाकी का पोर्शन डिलीट कर दूंगा। तो अब मेरा ऑडियो और वीडियो का लेंथ अप्रॉक्सीमेटली सेम हो गया। दूसरी चीज़ जो हम करना चाहते हैं, क्योंकि इस ऑडियो की वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है तो हम इसको थोड़ा सा वॉल्यूम को डिक्रीज़ करना चाहते हैं। वॉल्यूम डिक्रीज़ करने के लिए आप ऑडियो ट्रैक में जा कर के और इस स्लाइडर को नीचे खिसका सकते हैं और अब आप देखेंगे कि आपके वॉल्यूम जो है वो काफ़ी डिक्रीज़ हो जाएगा। देखिए दोस्तों, अगर मैं इसको बढ़ा दूंगा तो ये वॉल्यूम काफ़ी बढ़ जाएगा और अगर मैं इसको डिक्रीज़ करूंगा तो ये वॉल्यूम काफ़ी लो साउंड में हो जाएगा। देखिए कितनी धीमी आवाज़ हो गई इसकी। इसमें एक और इंटरेस्टिंग चीज़ हम कर सकते हैं दोस्तों। मैं अपने एडिटिंग के टाइमलाइन में एकदम स्टार्ट में आ गया हूँ और मैं चाहता हूँ कि ये ऑडियो एकदम से शुरू ना हो जैसा कि अभी हो रहा है। ये देखिए एकदम से ऑडियो शुरू हो जा रहा है। मैं चाहता हूँ कि ऑडियो धीरे धीरे करके शुरू हो, तो उसके लिए मैं कंट्रोल बटन दबा के यहाँ पे दो की फ्रेम्स बना लूँगा और ये दूसरे वाले को पकड़ के मैं ऐसे नीचे कर दूंगा। तो आप देखिए यहाँ से ऑडियो ज़ीरो से शुरू होगा और धीरे धीरे करके जब आपका Playhead यहाँ पे आएगा तब ऑडियो अपने फुल वॉल्यूम में आएगा। हम प्ले करके देख सकते हैं।
तो आप नोटिस कर सकते हैं कैसे ऑडियो ज़ीरो वॉल्यूम से शुरू हुआ और ग्रेजुअली धीरे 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 ऑडियो अपने मैक्सिमम वॉल्यूम पे आया। सिमिलरली हम वीडियो के एंड में यहाँ पे फेड आउट इफेक्ट भी डाल सकते हैं ऑडियो पे। मैं कंट्रोल बटन दबा के यहाँ पे एक की बना लूँगा और यहाँ पे दूसरा की बना लूँगा और इसको ऐसे करके फेड आउट इफेक्ट डाल दूँगा। आप यहाँ पे Playhead ला के प्ले करके देख सकते हैं, आप, आपका ऑडियो धीरे धीरे फेड होगा। परफेक्ट। इसके साथ ही दोस्तों HitFilm Express में आप किसी भी पैनल को अपने हिसाब से कहीं भी फ्लोट कर सकते हैं, कहीं से भी हटा के किसी भी जगह पे आप अपने पैनल को सेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने इसको फ्लोट कर दिया है और अब देखिए मैं अपने इस मीटर को कहीं भी रख सकता हूँ। और इसी तरीके से आप हर चीज़ को चेंज कर सकते हैं। अगर आप चेंज करके अपने पूरे इंटरफेस को मैसअप कर देते हैं तो चिंता करने की कोई बात नहीं है। आप सिंपली यहाँ ऊपर आएँ विंडोज़ में, वर्कस्पेस में और रीसेट वर्कस्पेस को क्लिक कर दें और HitFilm आपके वर्कस्पेस को वापस से रीसेट करके डिफ़ॉल्ट बना देता है। दोस्तों अगली चीज़ जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ वो है picture in picture effect. So अब हमारे पास दो वीडियो हैं और दोनों एक ही टाइमलाइन में हैं। मैं क्या करूँगा, मैं एक और वीडियो ट्रैक इंसर्ट करता हूँ और ये हमारी एक तीसरी वीडियो ट्रैक आ गई है। मैं इसको थोड़ा सा ऑडियो ट्रैक को नीचे खिसका देता हूँ ताकि विजिबिलिटी हमारी सही रहे। अब देखिए मेरे पास एक और वीडियो ट्रैक आ गया है जो कि बिल्कुल ब्लैंक है। मैं अगर चाहूँ तो इसका आ, नाम भी बदल सकता हूँ। मैं इसको वीडियो थ्री से हटा के पिक्चर इन पिक्चर नाम कर देता हूँ। पिक्चर इन पिक्चर के लिए मैं अपने इस वाले वीडियो ट्रैक को पिक्चर इन पिक्चर वाले में ले आऊँगा और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं आपके पास ये ऐसा कुछ एरो बना हुआ आ जाता है। इसको पकड़ के आप अपने वीडियो कहीं भी ले जा सकते हैं। ये गोल सर्कल जो है इससे आप अपने वीडियो को ऐसे घुमा भी सकते हैं और अपना इफेक्ट बना सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे मैं इस वीडियो को यहाँ पे छोटा सा करके इधर पिक्चर इन पिक्चर इफेक्ट डालना चाहता हूँ और इसके लिए मुझे जाना पड़ेगा कंट्रोल्स में। मैं कंट्रोल्स में जाऊँगा और कंट्रोल्स में जा कर के मैं इसके स्केल को छोटा करूँगा और ये मैंने इसको अपने हिसाब से छोटा कर दिया। और अब आप इसको चाहें जहाँ भी ले जा कर के आप रख सकते हैं और इस तरीके से ये पिक्चर इन पिक्चर इफेक्ट आपको देगा, यानी आपकी ओरिजिनल स्क्रीन चल रही है और उसके साथ आपकी दूसरी क्लिप भी चल रही है। तो ये बहुत ही अच्छा इफेक्ट आपको देता है। आप इसको चाहें तो इसको कहीं पे भी ले जा सकते हैं। मैं इसको यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में ड्रैग करके रख दूँगा और अब ये मुझे लेफ्ट हैंड साइड में पिक्चर इन पिक्चर इफेक्ट दे रहा है। अगली चीज़ जो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ वो है अपने वीडियो पे टेक्स्ट डालना। अपनी वीडियो पे टेक्स्ट डालने के लिए आप टेक्स्ट वाले फील्ड में आएँ और यहाँ से आप ये टेक्स्ट वाला बटन सेलेक्ट कर लें और यहाँ पे मैं लिखना चाहता हूँ thanks for watching the video. दोस्तों इस टेक्स्ट को आप हाईलाइट करके आप इसकी प्रॉपर्टीज़ भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं इसको एरियल ब्लैक से चेंज करके कुछ और डाल सकता हूँ। मैंने इसको ब्रॉड टेक्स्ट कर दिया, ये अच्छा नहीं दिख रहा है, मैं कुछ और डाल देता हूँ, बेल एम्प्टी कर देता हूँ। मैं मैं इसकी साइज़ को घटा या बढ़ा सकता हूँ। आप देखिए मैं इसका कलर चेंज कर सकता हूँ। बहुत ही गंदा कलर सेलेक्ट किया मैंने, वाइट कलर ही ठीक दिख रहा है। मैं इसमें आउटलाइन डाल सकता हूँ, तो मैंने इसमें वाइट आउटलाइन डाल दिया। और यहाँ से दोस्तों ये जो है ये मेरा टेक्स्ट यहाँ से शुरू होगा और यहाँ पे फिनिश हो जाएगा। मेरी वीडियो की पूरी लेंथ यहाँ तक है। तो आइए इसको प्ले करके देखते हैं। ये देखिए मेरा टेक्स्ट आया और यहाँ पे ख़त्म हो गया। दोस्तों आप इस टेक्स्ट में फेड वाला इफेक्ट भी डाल सकते हैं, एकदम से टेक्स्ट अपीयर ना हो बल्कि धीरे धीरे अपीयर हो। उसके लिए आप यहाँ पे की फ्रेम बना सकते हैं, जैसा कि पहले हमने ऑडियो फाइल के लिए बनाया था। और इसको ड्रैग करके आप नीचे ड्रॉप कर दें तो अब ये टेक्स्ट जो है आपका वो धीरे धीरे अपीयर हो गया। आइए प्ले करके देखते हैं। देखिए कितनी खूबसूरती के साथ धीरे धीरे करके मेरा टेक्स्ट अपीयर हुआ। अगर मैं चाहूँ तो रेड स्ट्रेच टूल यूज़ करके अपने टेक्स्ट की ड्यूरेशन को भी बढ़ा सकता हूँ। एक बार फिर से प्ले करके देखते हैं और ये देखिए धीरे धीरे मेरा टेक्स्ट आया और ये गायब हो गया। टेक्स्ट टूल में दोस्तों और भी बहुत सारी चीज़ें आपको मिलती हैं। फॉर एग्जांपल मैं अपने टेक्स्ट टेक्स्ट की हाइट यहाँ से बढ़ा सकता हूँ। आप देखिए यहाँ से मैं अपनी टेक्स्ट की हाइट बढ़ा सकता हूँ और इसको घटा भी सकता हूँ। सिमिलरली दोस्तों आप अपनी टेक्स्ट की चौड़ाई को भी इस इस टूल को यूज़ करके घटा या बढ़ा सकते हैं और आप अपने टेक्स्ट के बीच की स्पेसिंग को भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो ये सारे फीचर्स आपको मिलते हैं यहाँ पे। आप नीचे देखेंगे तो आपको और भी बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे।
फॉर एग्जांपल मैं अगर ये ऑप्शन क्लिक करूँ तो मेरे सारा कैपिटल हो गया। अगर मैं ये क्लिक करूँ तो देखिए स्टार्टिंग जो है वो कैपिटल है और बाकी सब स्मॉल लेटर में आ गया, जो नॉर्मल राइटिंग स्टाइल होता है। सिमिलरली अगर मैं ये क्लिक करूँ तो ये सारा लोअर केस में आ जाता है। अगर मैं ये क्लिक करूँ तो मेरी टेक्स्ट अंडरलाइन हो जाती है। अगर मैं ये क्लिक करूँ तो मेरी टेक्स्ट कट जाती है, स्ट्राइक थ्रू हो जाती है। अगर मैं ये क्लिक करूँ तो मेरी टेक्स्ट जो सुपरस्क्रिप्ट में चली जाती है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, आप इन ऑप्शन से भी अपने टेक्स्ट को एनिमेट कर सकते हैं। और दोस्तों ये Selection Tool यूज़ करके हम अपने टेक्स्ट को अपने वीडियो के किसी भी पोर्शन में रख सकते हैं। तो बेसिक एडिटिंग के ये कुछ स्टेप्स थे दोस्तों जो आज मैंने आपको बताया। इसके बाद जो अगला पोर्शन आता है वो एडवांस एडिटिंग का होता है, जिसमें हम कंपोजिट शॉट्स बनाना सीखते हैं। एडवांस कोर्स के लिए मैं अगली वीडियो ज़रूर बनाऊंगा, जिसमें मैं आपको टेक्स्ट एनिमेशन और मोशन कैप्चर्स के बारे में बताऊंगा। अब हमारा जो लास्ट स्टेप होता है दोस्तों वो होता है अपनी वीडियो फाइल को एक्सपोर्ट करने का। अपनी वीडियो फाइल को एक्सपोर्ट करने के लिए हमें यहाँ पे एक छोटा सा बटन मिलता है और आप इसको क्लिक करके एक्सपोर्ट नाउ पे जाते हैं। एक्सपोर्ट नाउ पे आपको दो ऑप्शन मिलता है, इन टू आउट और कंटेंट। नॉर्मली मैं कंटेंट सेलेक्ट करता हूँ और, और कंटेंट सेलेक्ट करने से जो भी कंटेंट आपके टाइमलाइन में होता है वो एक्सपोर्ट हो जाता है। अगर आप चाहें तो इन एंड आउट सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे आपको बताना पड़ेगा कि ये इन एरिया, ये इन आपका यहाँ है और आउट आपका यहाँ है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक की वीडियो को वो एक्सपोर्ट करेगा। फिलहाल मैं अपने कंटेंट को एक्सपोर्ट करता हूँ और जितने भी कंटेंट मेरे टाइमलाइन में है वो एक्सपोर्ट होना शुरू हो गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कंटेंट एक्सपोर्ट हो रहा है। इसको थोड़ा सा टाइम लगता है दोस्तों, थोड़ा सा टाइम इसको अलाउ करना चाहिए। एक्सपोर्ट करने में हमारी एडिटिंग और मशीन के कैपेबिलिटी के हिसाब से टाइम लगता है। और आप देख सकते हैं ये फ्रेम बाय फ्रेम एक्सपोर्ट कर रहा है और एक्सपोर्ट करके ये इस लोकेशन पे मेरी वीडियो को as an M P four format में सेव कर देगा। हम इसको थोड़ा सा टाइम देते हैं दोस्तों। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि हम अपने व्यूअर टैब से शिफ्ट करके एक्सपोर्ट वाले टैब में आ गए हैं और इसलिए हमें यहाँ पे जो प्रीव्यू स्क्रीन दिख रही थी वो नहीं दिख रही है अब। तो जब ये एक बार एक्सपोर्ट हो जाएगा तो हम यहाँ पे क्लिक करके अपने प्रीव्यू स्क्रीन में वापस से जा सकते हैं। तो दोस्तों अब हमारा कंटेंट एक्सपोर्ट हो गया है और मुझे इस तरह का ग्रीन फिनिश्ड लिखा हुआ दिख रहा है। मैं इस लिंक पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे मेरी वीडियो फाइल बन के सेव हुई है। मैं इस वीडियो फाइल को प्ले करके एक बार आप लोगों को दिखा देता हूँ कैसी बनी है वीडियो। तो दोस्तों ये बनी है हमारी वीडियो। अगर इसको फुल स्क्रीन कर दें तो आप देख सकते हैं ये पिक्चर इन पिक्चर इफेक्ट आया मेरा, यहाँ पे मेरा टेक्स्ट आया।
और बहुत ही खूबसूरत वीडियो। तो दोस्तों आज की ये वीडियो मैंने सोचा था कि बेसिक एडिटिंग को लेकर के बताऊंगा HitFilm Express को कैसे यूज़ करना है। दोस्तों HitFilm Express एक प्रोफेशनल वीडियो एडिटिंग टूल है जिसका इस्तेमाल हॉलीवुड की मूवीज़ में भी होता है और क्योंकि ये फ्री है सो इसको बिना झिझक के हम इस्तेमाल कर सकते हैं बिना किसी परेशानी के। नॉर्मली मैं देखता हूँ बहुत सारे यूट्यूबर्स क्रैक वर्जन यूज़ करते हैं, चाहे वो एडोबी के सॉफ्टवेयर हो गए चाहे फिल्मोरा हो गया, जो कि गैरकानूनी है। तो जब हमारे पास HitFilm Express जैसी एक पावरफुल टूल है तो क्यों ना इसको थोड़ा सा सीख लें और इसको यूज़ करना शुरू करें। मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि इस तरह के वीडियोस मैं बनाता रहूं और आप लोगों को नई नई चीज़ें सिखाता रहूं। अपना समय देने के लिए दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया। हमसे जुड़े रहें। Have a great day ahead.